आज मैं आपको फलहारी पराठा बनाना बताती हूं कैसे बनाया जाता है ये खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है आप इसको इसली गर में बना सकते हैं इसको मैं सिंगाडे के आटे और आलू से बनाऊंगी अब मैं आपको बताती हूं इसके लिए मुझे किसकी ची लिया है थोड़ा सा हरा धनिया एक हरी मिर्च आदी छोटी चम्मच काली मिर्च मिर्च आप अपमें टेस्क के उसार इसके अंदर डाल सकते हैं आदी छोटी चम्मच नमक नमक पी आप अपमें टेस्क के उसार इसके अंदर डालने अब मैं आपको बताती हूं इसको बनाते क मैंने एक बावल ले लिया है अब इन आलूओं को ग्रेट कर लेती हूं जिसे में परांखे मनाने में आसानी रहेगी सबी आलू को मैंने ग्रेट कर दिया है अब मैं इसमें संगाड़े काटा डाल देती हूं हरी मिर्च नमक काली मिर्च हरा धनिया और सभी चीजों को मैं हाथ से मिक्स कर लूँगी मैंने सभी चीजों को मिक्स कर लिया है अब मैं थोड़ा सा पानी डाल करके इसका डो बनाऊंगी जैसे हम चपाति का बनाते हैं उसी तरीके का बनाना है पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही इसकी अंदर डाले क्योंकि इसमें आलू पड़े हूं इसलिए हमें पानी की ज़्यादा जरूत नहीं पड़ती कि मैंने डो बना लिया है हमेसी टैक पर डो चाहिए हमें हाथ में थोड़ा सा ओल लगा करके टो को चिकना कर देती है अब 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 करके दस मिनट के लिए रख देती हूं सेट होने के लिए यह सेट हो जाएगा तब मैं आपको प्राठे बना के दिखाऊंगी कि दस मिनट हो गए है डो भी सेट हो गिया है अब मैं धlights को मना लेती हो यह थमे साबसे बना लेकिए आपको कितने बड़ते प्रांठी चाहिए इन्यक्त पैसी एक लोग लेलिये अब मैं आपको आपको प्रांठी बना के दिखाती हूं इसको डग करके रख hon यह मैंने सुखा अटा लिया है इस लोई को इसमें लपेट देती हूँ इसको हलके आज से आप बेलें साइज आप अपनी साप से बना लें कि आपको किता बड़ा चाहिए इसका प्रांड़ा थोड़ा सा मोटा ही बनता है दिखाती हूँ आपको देखिए यह मैंने बना लिया है अब मैं इसको इस पर रख देती हूँ अब मैं आपको सेख के दिखाऊंगी गैस पर मैंने तबा रख दिया है तबा गरम हो गया है अब मैं इस पर पराठा डाल देती है जब एक तरफ से शिख जाएगा तब मैं इसको पलटूँगी अब मैं दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से शेख लूँगी और गैस को मैंने मीडियम रखा है दूसरी तरफ से भी पराठे से गया है अब मैं इसमें और लगा देती हूँ आप चाहें गी में भी सेख सकते हैं और और कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आप खाना पसंद करते हैं अब मैं इसको परट देते हैं और हलके हातों से दबाते हुए इस पराठे को आप सेख दें इस तरीके सेख लें इस तरीके अब मैं दर से भी औल लगा देती हूँ अब पराठे को परट देती हूँ देखे कितना अच्छा पराठा बनाया है अब मैं इस पराठे को निकाल लेती हूँ देखे कितना अच्छा पराठे सिखा है यह अब मैं इस पर दूसरा पराठा डाल देती हूँ अब इसको भी वसी सेख लूँगी जैसे मैंने पहला सेखा था यह पराठा भी सिख गया है अब मैं इस पराठे को भी निकाल लेती हूँ और देखे कितने अच्छे पराठे सेके हैं इसी तरीके से मैं सभी पराठो को सेख लूँगी एखे कितने अच्छे पराठे बनके तयार हुए हैं बहुत जाद टेस्टी रखते खाने में और बहुत ज़्यदा सॉफ्ट होते हैं आप इसको धाई के साथ चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं आप इनको ज़रूर ट्राइ कीजिए का फिर मुझे बताइए यह आपको कैसे लगे अगर यह पराठे आपको पसंद आते तो आप दूसरों के साथ भी शेयर कीज और मेरे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइब मना ना भूलें मैं नेस्ट वीडियो लेकर आपके सामने फिर उपस्तित होंगे जब तक के लिए नमस्कार